हलो बच्चों आज हम लोग पढ़ेंगे प्रेप्रेशन ओफ इनॉल हमने बात की थी कि जब आप लोगों के वोट के लिए टाइम टेबल आया था तो हमने कहा था कि कुछ हम 10 मिनट की पंदर मेंट की आपको वीडियो प्रोड जरूर करेंगे तो अब लगता है कि समय आ गया कि आप लोगों को वीडियो 10 मिनट पंदर मेंट की दी जाए जो भी लोग इंटरस्टेट हैं उसे वो देख सकते हैं हम जनरली बात करेंगे पहले हम सुरुवात ही कर रहे पहले हम जनरल होता क्या है सबसे पहले तो इज ही देख लें थो हम कहते हैं कि यह बेंजीन गण इस पर एक hydrogen को हटाके उसकी जग हम O-H लगा देते हैं तो जो यह compound होता है इसी को हम लोग फिनॉल कहते है फिनॉल जो होते है वो acidic होते है फिनॉल का एक और नाम होता है कुछ लोगों ने पढ़े होंगे तो जरूर देखे होंगे कि इसको carbolic acid कहते है फिनॉल को हम लोग क्या यह hydrogen जब बाहर निकलते हैं तो जो conjugate anion बनके आता है यह conjugate anion हमारे लिए resonance stabilized होते है conjugate anion क्या है resonance stabilized है यह वाला negative charge यहां attack करेंगे तो यह pi bond बगल वाले carbon पे move कर जाते है system हमारा conjugate होता है तो यह इसके resonating structure बनते है double bond O इस carbon पे negative यह double यह double फिर से यह system हमारा conjugate हो गया negative single double double single double double single double का conjugation है ठीक तो फिर से delocalization होंगे यह यहां चले जाएंगे यह यहां पे move करेंगे उस case में यह resonating structure बनके आते है फर्दर यह resonance और आगे तक extend होते है चले जाएंगे तो जो conjugate anion बनके आ रहे है वो resonance stabilize हो रहे है अब resonance stabilize होने के वाइस अनायन more stable बन रहे है तो ऐसे compound जो अपने मेंसे H plus release कर दें release करने के बाद जो उनका anion बनता है conjugate anion अगर वो किसी तरह से stabilize हो जाता है तो फिर हम कहते हैं कि compound acidic है क्योंकि बनने वादा anion जादा stable होते हैं तो यह acidic भी होते हैं इससे थोड़ा idea हमें लग रहा और फिर से क्या होते हैं यह जो OH या फिनॉल है इसकी preparation हमें देखनी है तो हम दो देखते हैं कैसे हम बनाते हैं फिनॉल को तो method of preparation और फिनॉल को बनाने के क्या-क्या हमारे पस तरीके हैं पहला जो सबसे आसान तरीका होता है बनाने का वो है हमारे लिए from chlorobenzine एक्चली हम लोग हेलोयलकेन हेलोयरीन में पढ़ते भी है क्लोरोवेंजीन से बनाने के तरीके हम करते हैं कि हम एक chlorobenzine लेते हैं इसकी reaction हम लोग sodium hydroxide के साथ कराते हैं क्लोरोवेंजीन के लिए sodium hydroxide के साथ कराते हैं critical conditions होती है मतलब हाई temperature हाई pressure की condition होती है 673 Kelvin temperature होता है 200 ATM का दाब हम रखते हैं जब इसकी reaction कराते हैं तो यहां से C l हट जाते हैं और उसकी जगाँ पे O-H लग जाते है यह फिनोल हमें मिलते हैं एक तरह से ही industrial method से इंडस्ट्री में हम लोग फिनोल को ऐसे ही बनाते हैं एक और तरीका इंडस्ट्री में बनाने का फिनोल उसको आखरी में सबसे देखेंगे सबसे पहले इसे की बात करते ह के साथ करा हूँ 633 Kelvin temperature हो 200 ATM compressor हो जाए तो फिनॉल बनते हैं इस method को Dodge method कहते हैं दूसरा तरीका दूसरा तरीका फ्रॉम बेंजीन हम बेंजीन से भी बना सकते हैं बेंजीन से कैसे बनाएंगे हमने यह बेंजीन लिए इस बेंजीन की रियक्शन हमने ओलियम के साथ करा दी 300 Kelvin के temperature पर रियक्शन कराई ओलियम के साथ तो यहां बेंजीन का सल्फोनेशन हो जाता है और सल्फोनेशन होके बनते हैं SO3H सल्फोनिक एसिड फिर जो यह सल्फोनिक एसिड बने इनकी रियक्शन हम सोडियम हाइड्रोकसाइड किसी बेस के साथ कराते हैं तो यहां पर इसिड बेस रियक्शन होती है तो यह बनते हैं SO3 माइनस और यह एनने प्लस ठीक बाद में क्या करो इसी का करा देते हैं बाद में क्या करते हैं इसके लिए इसल्फोनेशन कराते हैं जनरली उसके लिए भी जो हमनों बेस यूज करते हैं बच्चों जब इसल्फोनेशन कराते हैं तो उसके लिए जो हमनों बेस यूज करते हैं सोडियम हाइड्रोकसाइड के साथ इसल्फोनेशन कर मिलेंगे और Na2SO3 बहार हो जाते हैं साइट प्रोड़र्ट के रूप में मिलते हैं तो यह पी एक तरीका है जिसे चाहें तो है तो हम फिनॉल बना सकते हैं जो तीसरा तरीका होता है फिनॉल बनाने का वह फ्रॉम एनिलीन से बना सकते हैं एक पी हैच एनिस टो हेलो एलकिन और हेलो एरीन में एक रेक्शन पढ़ा जाती है सेंड मेयर रेक्शन या उसको सेंड मायर रेक्शन कहते हैं तो सेंड मेयर रेक्शन में करते क्या लोग कि हम नाइट्रस एसिड लेते हैं नाइट्रस एसिड जनरली पाय नहीं जाते हैं तो हम इनको सीटू फॉर करने के लिए हमें zero से तेस्टे हुआ होता तया जोज तेस्टव हमारे पास होता उसमें बाहर से आइस मिला देते दाएजिनियम सॉल्ट इस डाइजिनियम सॉल्ट की रयेक्शन या तो हम गरम पानी के साथ करा दे या फिर हम चाहिए तो dilute sulfuric acid के साथ भी करा सकते हैं तो जब गरम पानी के साथ कराते हैं तो N टो बाहर निकल जाते हैं SCL बनता है और साथ में OH यहां लग जाते हैं तो हमें phenol product के रूप में मिलते हैं ठीक चौथा यो तरीका होता है बनाने का phenol N-7 के साथ पर चलेंगे तो पहला तो यह यह chlorobenzene दोसरा हमारे पास benzen से तिसरा aniline और चौथे के वह बात करते हैं from qumene qumene से हम कैसे क्या करेंगे phenol बनाएंगे तो qumene से phenol बनाने के लिए जनरल हम लोग करते क्या है हम qumene लेते हैं qumene का मतलब होता है isopropyl benzen यह है isopropyl benzen इस isopropyl benzen के reaction हम लोग कराते हैं oxygen के साथ इसका aerial oxidation होता है और जब aerial oxidation होते हैं तो यह कुछ ऐसे है COO और यह H यह methyl यह methyl इसे पर-oxy बन के आते हैं aerial oxidation से फिर इसको क्या करते हैं हम लोग heat करते हैं गरम करते हैं acidic medium भी थोड़ा सामले लेते हैं गरम करते समय तो जब गरम करते हैं तो इसमें rearrangement होता है और rearrange होके होता क्या है कि यह phenyl है यह phenyl shift कर जाता है इस oxygen पे और जैसे यह phenyl shift करके oxygen पे जाते हैं तो हमें तो product के रूप में phenol मिलते हैं साथ में एक और side product बन के आता है जो industrial हमारे लिए बहुत ज़्यादा important होता है वो है acetone तो acetone भी लगे हाथ हों मिल गए हमें साथ में बच्चों हमें phenol भी मिल गए हमें क्या होगे? acetone भी मिल गए, phenol भी मिल गए तो यह हमारे लिए preparation हो जाती है phenol की, तो चल दे से इसे note कर ले I hope सबने note कर लिया होंगे ठीक है, दो और तरीके हैं, जिससे हम लोग phenol बना सकते हैं, यह ncati की पहले चारो थी हमने ncati वाले बता दिये, दो और तरीके जिससे हम लोग phenol बनाते हैं वो side books वगएरा में मिल जाएंगी इनcati में तो नहीं दे रखी हैं अभी पाच वाच वाच तरीका है phenol बनाने के लिए सबनीक reaction पड़ी होगी decarbo oxalation reaction जिलनों को थोड़ा सा याद नहीं हम उनको याद दिला देते हैं decarbo oxalation reaction में हम लोग करते क्या हैं कोई एक carbo oxalic acid लेते हैं उसकी reaction हम लोग कराते हैं sodium hydroxide और calcium oxide के साथ तो याद रखने के sense में हम याद रखते हैं कि यहाँ से CO2 बाहर निकल जाते हैं CO2 बाहर जब निकलते हैं तो यह एलकेन बनाते हैं प्रेप्रेशन आफ एलकेन में इसे हम लोग पड़ते हैं तो कुछ ऐसा करें हम कोई ऐसा compound ले ले जिससे phenol बन जाए तो हमें यह phenol बनाने है अब सोचो हम decarbon oxidation कराना चाहते हैं क्या कोई ऐसा compound है कि यहाँ कहीं अगल बगल CO2 CWH लगा हो हट जाए हो तो एक acid होता है जिसका नाम होता है salicylic acid इस salicylic acid की reaction अगर करा दी जाए इसके साथ तो काम बन जाएगा एक्चली होगा क्या कि सबसे पहले salicylic acid जो है NaOH के साथ reaction करेंगे तो यहाँ acid based reaction होगी यह हो गए O minus Na plus यह हो गए C double O minus Na plus acid based reaction बहुत तीजी से होती है फास्ट होती है जो पहले हो जाती है हो जाती है तो कोई दिक्कत नहीं sodium hydroxide और calcium oxide अभी भी तो present है तो अपना decarboxylation का काम करेंगे और जब काम करेंगे तो 2 इक रीजेंट होता है सबने नाम सुने होंगे फ्रॉम ग्रिगणाड रीजेंट अभी कर्मक या ग्रेजेंट की मदद से भी हम लोग फिनोल बना सकते हैं पहले ग्रिजेंट होते क्या यह देख लेते हैं हम जब alkyl halide की reaction magnesium के साथ कराते इं in presence of tri ether यह magnesium alkyl और हाइलोजन के बीच में एड हो जाते हैं एड होके बनाते हैं RMGX ठीक इसकी बड़ी खास बात है इस RMGX को और किसे भी हाइडोजन के सोर्स के कॉंटेक्ट में हम लेके आए कोई भी हो जो हाइडोजन का सोर्स हो सके जो अपने में से हैस प्लस दे सके तो यह एलकेन बना लेते हैं बड़ी एच्छी रियक्शन सोग करते हैं कि हम कभी पढ़ेंगे इसे भी टिक तो यह अलकेन बनते हैं हमें बनाना फिनॉल है तो हम क्या करते हैं हम इस आर की जगह अपकी बार ग्रिणार्ट रिएजेंट में फिनी ले लेते हैं और MgCl लिए इसकी रियक्शन ह साथ कराते हैं इंचली होता क्या है जो हम इसकी रियक्शन कराते हैं तो यह जो आर एक्स है इसमें से आर वाला जो होता है वो निगेटिबली चार्ज होता है हमारे लिए आर क्या होते हैं बच्छों हमारे लिए निगेटिबली चार्ज होते हैं और आर निगेटिबली चा मैं क्या करते हैं अथे कर देतें क्या कर्देते हैं एडि zar compon थे कारबोणील में तो हम लूब प्रायमरी याको स्केंडरी यालकोल बना लेते हैं तरिख से से बनते हैं किटन से बनते हैं अली हाइट से बनते हमारे से बनते हमारे से यानम है स्फॉरे कि यहां से यहां चाहि और जाएंगे धिर्डॉखया, फीनौल निकिए तरहने ऊक्षिथा हैर। जाएंगे एक समरी में याद रखने के सिंज में हम बना सबसे पहले हमने पढ़े थे कि जह हम chloro-benzen की रियक्षन कराते हैं सोडियम hydroxide के साथ या कोई भी base हो सकता है hydroxide base या AG2O भी हो सकता है इसकी जगह हम reaction करा दें 673 Kelvin 200 ATM दाब पे तो हमें phenol product के रूप में मिलते हैं हमें दूसरा तरीका पढ़ा था बेंजीन ली थी बेंजीन की हमने oleum के साथ reaction कराई H2S2O7 के साथ 300 Kelvin के तंप्रेचर के आसपास पे तो हमें phenol product के रूप में मिले थे पहले सलफोनीक acid मिला था फिर बाद में उसको sodium hydroxide के साथ ट्रेट किया था तो पहले तो acid base reaction किया था बाद में disulfonation कर लिया था उस disulfonation के बाद हमें phenol मिले थे तीसरा तरीका जो हम लोगों ने पढ़ा था वह एनिलीन से पढ़ा था यह पी एच एनस्टो इसकी रियक्शन हमने nitrous acid के साथ कराई थी एन नो टू प्लस एसे जनरली पाया नहीं जाता लेब में तो हम इसे बीच की इसकी रियक्शन में बना लेते हैं यह थंडिट यह कम टंप्रेचर पर स्टेबल होते हैं तो इसके लिए हम लोग बाहर से क्या करते थे आइस मिला लेते थे तो यह डाइजोनियम सॉल्ट पन के आते थे पियच एंटो प्लस एल माइनस फिर इसकी रियक्शन हम लोग गरम पानी के साथ कराते थे तो जैसे हम लोग गरम पानी के साथ रियक्शन कराते थे तो यह फिनॉल प्रोडियूस कर देते थे चौथा तरीका हम लोग ने क्यूमीन से पढ़ा था यह सी एच CS3 का hole twice सबसे पहले हमने इसकी aerial oxidation कराई थी तो यह oxidize होके paroxy में convert हो गया था फिर बाद में हम लोगों ने क्या किया था इसे heat कर दिया था H plus के presence में तो यह phenol में convert हो गया थे और साथ ही साथ यह बनाया थे acetone यह पाचवा है ही हमने क्या लिये थे decarbonulation reaction इसका कराया था NaOH और calcium oxide के साथ कराई तो हमें phenol product के रूप में मिले और एक आखरी जो हमने बात की थी छटवें तरीका बनाने के लिए वो gregnard reagent से mgbr लिया था half molecule या half mole oxygen लिये in presence of dry ether तो उस case में हमें यह phenol oxide mgbr मिला फिर उसको हमने पानी में मिला दिया और पानी में जैसे मिलाया तो हमें phenol product के रूप में मिल गया तो यह सारे तरीके थे जिससे हम लोगों ने phenol के preparation देखी थी यह 6 तरीके आई हो आपको यह वीडियो पसंद आई होगी एक बार इसे note कर ले ठीक है और याद रखें यह हमें बहुत आगे भी काम आएंगे ठीक बबाए